हेलो स्टूडेंट, आज का जो सेशन है वो nimcet 21-22 स्टूडेंट की प्रिपरेशन प्लान को लेकर है, न्यू बैच को लेकर है। और जैसा आप लोग, क्योंकि हमने बोला हुआ था कि जुलाई में बैच एक स्टार्ट करेंगे और आप लोग जब फ़ोन करते हैं या मैसेज करते हैं तो इसलिए मैंने सोचा एक सेशन लूँ और आपको बताऊँ कि इस बैच का प्लान क्या है। दूसरी बात ये कि आप में से अभी बहुत सारे लोग इसलिए रुके हुए थे कि ग्रेजुएशन के एग्जाम्स नहीं हुए हैं, सेकेंड ईयर या फर्स्ट ईयर के या इवन फाइनल ईयर के, बट अब मैक्सिमम स्टेट ने उसका प्रमोशन दे दिया है, तो अब आपका ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो गया होगा या सेकंड ईयर कंप्लीट हो गया होगा या फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया होगा या पर्टिकुलर सेमेस्टर। अब आपके पास समय है कि आप मूव ऑन कर जाएं। पहले हमारी कोशिश थी, हम लोग, हमें लग रहा था कि शायद जुलाई फर्स्ट वीक से कोचिंग इंस्टीट्यूट ओपन हो जाएंगे, पर अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कोई ऑर्डर नहीं आया। जब तक ऑर्डर नहीं आएगा क्लासरूम प्रोग्राम तो स्टार्ट नहीं कर सकते, but online live classes start कर सकते हैं। और ऑलरेडी ये बैचेस हमने पीछे स्टार्ट किए हुए हैं, बच्चे लाइव क्लास से पढ़ रहे हैं। और आप लोगों के लिए भी अभी एक मौका है कि हम लोग एक सेवेंथ जुलाई से फिर से एक बैच करेंगे स्टार्ट, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको पहले बता दूंगा कि इस न्यू बैच ओल्ड बैच के कंसेप्ट क्या होते हैं, कैसे चलते हैं। और जो भी बच्चा भोपाल आना चाहे वो जैसे ही गवर्नमेंट की परमिशन होती है उसके एक वीक बाद, एक वीक भी इसलिए बोल रहा हूं कि थोड़ी सिचुएशन समझ में आ जाएगी, एंड then आप क्लासरूम में स्विच कर सकते हैं। लाइव क्लासेस के एडवांटेज बताता हूं। दूसरा, लाइव क्लास से पढ़ने के बाद अगर आपको ऐसा लगता है कि आप घर पे ही अच्छे से पढ़ सकते हैं तो कंटिन्यूसली होल ईयर भी आप लाइव क्लासेस के थ्रू घर पे पढ़ सकते हैं। क्लासरूम ओपन होने के बाद भी ये लाइव क्लासेस कोर्स कंटिन्यू रहेगा। ये मैंने इसलिए बोला कि कई बार बच्चे इस बात को कंफ्यूज होते हैं कि क्लासरूम के बाद ये लाइव क्लास बंद तो नहीं होगा, तो ऐसा नहीं होगा। इसका क्या ट्रेंड है, कैसे चलता है, मैं बताता हूं। सबसे पहले, जैसे सबसे पहले एक बैच हमारा स्टार्ट हुआ था जनवरी में, फिर एक बैच स्टार्ट हुआ मई में, फिर एक हुआ जून में, और अब एक होगा जुलाई में। अब होता क्या है कि आप जितना अर्ली करते हैं उतना आपको एडवांटेज होता है। अगर मैं बोलूं तो जनवरी वाले बैच का एक राउंड ऑफ सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। अब जिन्होंने जून में या जिन्होंने मई में स्टार्ट किया था उनका भी टॉपिक्स कवर होते जा रहे हैं। तो मैं आप सबको एक बता दूं पहले कंसेप्ट क्या है impetus gurukul का, कि impetus gurukul ज्वाइन जब भी आप करते हैं उस डेट के बाद आगे भी अगर कोई बैच स्टार्ट होते हैं तो होता यह है कि अगर कोई टॉपिक आपने जो पढ़ा है और उस पर आपका कमांड नहीं आया तो आप उस नए बैच के साथ पढ़ सकते हैं। ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है। और जब हम बोलते हैं न्यू बैच तो वो न्यू टॉपिक से हम आपको एडमिशन देते हैं और उस टॉपिक पे ही आपका एंड होता है, क्योंकि हम पूरी ड्यूरेशन में जैसे जनवरी से लेके नेक्स्ट ईयर के 2021 के मई तक लगभग तीन राउंड ऑफ सिलेबस होता है।
तीन थ्री राउंड ऑफ सिलेबस होता है। आप सोचिए जिन्होंने जनवरी में किया उनका राउंड वन हो चुका है, राउंड टू में चल रहा है, ये दिसंबर में एंड होगा और फिर उसके बाद नेक्स्ट ईयर के जनवरी से revision class plus test series होगी, यानी यहां पर भी रिवीजन होगा। और आप जिस टॉपिक से स्टार्ट कर रहे हैं वहीं से आपका स्टार्टिंग माना जाएगा। एक और फायदा होता है कि लाइव क्लासेस में जुड़ने से कि जो लाइव क्लास का टाइम होता है आप उस टाइम पे तो कर ही सकते हैं क्लास ज्वाइन, जैसे इवनिंग अभी रखी हमने क्लासेस, बट कभी मिस हो जाए या आपने अटेंड करी है कुछ क्लियर नहीं आया तो वो भी आपके डैशबोर्ड पर रहती है, आप उसे बाद में भी देख सकते हैं। रेगुलर क्लासेस होती हैं, फिर उसमें प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं, वो भी वहीं पर मिलते हैं, वेबसाइट या मोबाइल के थ्रू आप देख सकते हैं। And then weekly Sunday test होते हैं। तो जितना अर्ली आप ज्वाइन करेंगे उतना आपको फायदा होगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि जुलाई के बाद नहीं होगा, बट मैं ये कहूंगा कि आप जितना रुकते हैं, जितना डिले करते हैं, आप अपने ऊपर प्रेशर बढ़ा लेते हैं। अगर आप देखें तो अब जुलाई से दिसंबर तक हमारे पास सिक्स मंथ हैं, इस सिक्स मंथ में सिलेबस कवर करना है। ग्रेजुएशन के एग्जाम की क्लियरिटी ऑलरेडी आ चुकी है, ड्यू टू कोरोना कोविड अभी भी कॉलेजेस ओपन नहीं होंगे, ऐसे में आप मैक्सिमम टाइम अपनी प्रिपरेशंस के लिए दे सकते हैं। और तीन तरीके हो सकते हैं जुड़ने के, एक लाइव क्लास, एक पेन ड्राइव कोर्स, एक क्लासरूम कोर्स और एक इनके कॉम्बिनेशन भी। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो पेन ड्राइव के साथ लाइव क्लास ज्वाइन करते हैं, कुछ केवल पेन ड्राइव लेते हैं, कुछ लाइव लेते हैं और कुछ बच्चे क्लासरूम में आना चाहते हैं और किसी भी कोर्स से किसी भी कोर्स में स्विच कर सकते हैं। अच्छी बात यह कि लाइव वाले या पेन ड्राइव वाले जब भी क्लासरूम में आना चाहें वो आ सकते हैं। जैसे कई सारे स्टूडेंट इस साल भी यही हुआ था कि जब रिवीजन क्लास जनवरी में स्टार्ट हुई थी और टेस्ट सीरीज, उस समय वो भोपाल आ गए। इसका मतलब नहीं कि आपको आना कंपलसरी, आना चाहें तो, क्योंकि लाइव क्लास या पेन ड्राइव में अगर मैं बोलूं तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, वो होता है सेल्फ डिसिप्लिन। और देखिए आपने एक बात देखी होगी, कोविड के बाद बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे चेंजेस आए। Maximum IT company work from home work ले रही है। इनफैक्ट कई सारी कंपनियों ने जब वर्क फ्रॉम होम लिया तो उनको ये बात भी समझ में आई कि वर्क फ्रॉम होम में वो काम भी ले पा रहे हैं और उनके एक्सपेंसेस कॉस्ट कम आ रही है। कैसे? तो अभी अभी कुछ कंपनियों ने ऐसी पॉलिसी भी बना ली, आप लोग न्यूज भी पढ़ते हैं, कि वो अपना करीब करीब 20 से 30% तक जो वर्क है वो अपने वर्क फ्रॉम होम एम्प्लॉइज से लेंगे। जो लोग वर्क फ्रॉम होम करना चाहें या कुछ काम ऐसे हैं जो चाहे ऑफिस में भी आके करे बंदा या घर पे, बराबर बात है। अगर एक कंपनी, सोचिए थोड़ी देर के लिए कि एक कंपनी अगर एक ऑफिस रन करती है तो पहले ऑफिस की स्पेस, इंफ्रास्ट्रक्चर्स पूरा पूरा मैनेजमेंट कॉस्ट, पूरा स्टाफ, ये सब लगता है। और उसके बाद फिर एम्प्लॉय आना चालू होते हैं। यानी किसी एक सिंगल एम्प्लॉय के लिए भी या सौ एम्प्लॉय के लिए भी जो जितना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर और जो कॉस्ट लगती है वो कंपनी की बिल्कुल जीरो हो गई, यानी वो चीज उसकी प्रॉफिट में करी चली गई। इनफैक्ट मैं अगर बोलूं कि हंड्रेड ऑफ पर्सन के ऑफिस का स्टाफ है तो उसका एक्सपेंसेस कितना हो सकता है वो आप समझ सकते हैं। क्यूबिकल क्यूब बनाना, स्पेस लेना, बड़ी बड़ी सिटीज में रखना, उनका एक्सपेंसेस, उनका ट्रेवल एक्सपेंसेस, सारी कॉस्ट जीरो हो गई वर्क फ्रॉम होम में। इवन इलेक्ट्रिसिटी भी कभी बिल पे नहीं करना। आप सोचिए कि कितना बड़ा चेंजेस आया है। तो आने वाला जो समय है वो IT company में सबसे बड़े चेंजेस में अगर कुछ देखा जाएगा तो वो यही देखा जाएगा। अब आती है बात कि वर्क फ्रॉम होम से क्या होगा। ये सब मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप mca करने जा रहे हैं और ऑब्वियसली mca करने जा रहे हैं मतलब IT field में जाने वाले हैं, तो आज नहीं तो कल हो सकता है आपको भी इसी तरह के ऑफर आए। तो वर्क फ्रॉम होम में होगा क्या? वर्क फ्रॉम होम में ऐसा नहीं होता कि काम कम होता है। मैं बता दूं आपको कि जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, अगर आपके बड़े भाई बहन जॉब कर रहे हैं तो आप एक बात नोटिस कर रहे होंगे कि काम ज्यादा करना पड़ता है क्योंकि प्रेशर ज्यादा होता है, टारगेटेड मिलते हैं। दूसरी बात, अगर वर्क फ्रॉम होम में कोई चीटिंग कर रहा है तो बहुत जल्दी उसका चीट भी समझ में आ जाता है और फिर वो किसी काम का नहीं रहता, यानी उसकी नौकरी भी चली जाती है। बट नॉर्मली प्रोफेशनली जब आप जॉब कर रहे होते हैं तो आपको भी पता है कि आपकी नौकरी से क्या चलने वाला, आपका पूरा परिवार आपके ऊपर सब डिपेंडेंट है, तो आप वो चीट नहीं करते। बिल्कुल वैसा ही ऑनलाइन क्लासेस का भी सिस्टम है। कोविड के बाद लोगों को यह समझ में आया है कि ऑनलाइन के थ्रू भी, क्योंकि वैसे भी कम से कम बाकी नहीं पता, पर हम लोग तो, मैं तो हमेशा ऐसा करता हूँ, क्लास के साथ ही लाइव क्लास लेता हूँ। उसका एडवांटेज ये होता है कि जो एक्चुअल क्लास में चल रहा है वही मिलता है, जो एक्चुअल क्लास में शीट है वही आपको मिल रही है। यानी आप भोपाल आके भी रहते हैं तो भी वही चीज मिलने वाली जो घर पे। आप सोचिए, आपकी, आप खुद से भी समझिए कि आपकी कॉस्ट कितनी ज्यादा सेव होती है। कैसे? क्योंकि जब आप यहाँ आते हैं तो हॉस्टल में रहते हैं, फूड, लॉजिंग, ये वो सब, उससे कॉस्ट कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। यदि मैं बोलूं तो ऑनलाइन कोर्स से क्लासरूम कोर्स में लगभग सेवन से एट टाइम का डिफरेंस आता है, आप सोच लीजिए। और आपने इस कोविड नाइनटीन के बाद सबसे बड़ा अगर कोई चेंज है तो वो यही है। तो ऑनलाइन क्लासेस में एक चीज जरूर लगती है, वो है हर स्टूडेंट का सेल्फ डिसिप्लिन, यानी आप कितने डिसिप्लिन हैं, कितने ऑनेस्ट हैं, इस पे डिपेंड करता है। अगर आपका डिसिप्लिन से पढ़ाई नहीं हो रहा तो ऑब्वियसली क्लासरूम करना ही चाहिए। दूसरा, कई बार पढ़ाई में मैंने देखा है जो एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, आपके घर छोटे होते हैं, नेट की कनेक्टिविटी वगैरह वगैरह अलग अलग, पर उस केस में हमारे पास पेन ड्राइव भी है और पेन ड्राइव भी बहुत बेसिक से एडवांस लेवल पे बनी है, तो उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर मैं आपको आइडिया दे रहा हूं कि घर छोटे हैं, हो सकता है घर में मेंबर ज्यादा हो, पढ़ाई नहीं हो पा रही, तो ऐसे में आप भोपाल भी आ सकते हैं, पर आपके पास ऑप्शन ओपन है। तो मैं आपको ये बोलूंगा कि अभी रुकिए मत। मैंने प्लान यही किया था कि सेवन या एट जुलाई को भोपाल में क्लासरूम प्रोग्राम स्टार्ट करूंगा।
आप सोचिए कि इतनी डिमांड थी, मैंने आठ आठ जुलाई को जो बैच स्टार्ट होने वाला था उसको प्रीपोन करके 16 जून किया। अभी भी कंटिन्यूसली बच्चों के जब मैसेज आते हैं कि सर अब कॉलेज के एग्जाम्स का रिजल्ट आ चुका है, प्रमोट कर दिया हमको, अब हमें mca की तैयारी करनी है, ऐसे में मैंने सोचा हर बच्चे से कई बार बात नहीं हो पाती क्लास की वजह से, तो मैं ये सेशन ले लूँ, तो इसलिए ये बैच के साथ बता रहा हूं। तो अब क्या होगा कि आप यहां जुड़ेंगे और फिर इसके बाद जब कुछ और एक आध बैच होगा तो उसमें भी कोई टॉपिक होगा तो आप वहां पे कवर करते चलेंगे। तो मैं आपको सजेशन यही दूंगा कि देर ना करें, वेट ना करें क्लासरूम के लिए, क्योंकि क्लासरूम के लिए मैं पर्सनली खुद भी बोलूंगा सिचुएशन कंट्रोल होने के बाद मूव करना ही आपके लिए और हमारे लिए समझदारी का कदम होगा। लॉकडाउन का भी पर्पज यही था, सब कुछ अनलॉक हो गया नो डाउट, बट अनलॉक होने के बाद सिचुएशन डेंजरस हुई है, याद रखिएगा। लॉक के समय, लॉकडाउन के समय जो कंडीशन नहीं थी वो अब हो गई। क्यों? क्योंकि अनलॉक है, आप जहां पर भी घूम रहे हैं, जा रहे हैं, आप कई लोगों के संपर्क में आ रहे हैं, तो ऐसे में प्रॉब्लम्स कभी भी हो सकती है। तो मैं हमेशा ये अभी बच्चों को भी यही कहता हूं कि आपको ज्यादा निकलना नहीं है, कोशिश करिए कि नए लोगों के आप कांटेक्ट में ही ना आए, डिस्टेंस मेंटेन रखें, ये सब चीजें करें। तो एनीवे आपको मैंने फिर एक बार बता दूं कि न्यू बैच सेवन जुलाई से होगा, जिसके लिए nimcet, DU, Hyderabad, JNU, BHU, पूरी यूनिवर्सिटी, वीआईटी, यानी हर एग्जाम्स आप दे सकते हैं। सिलेबस आप लोगों को पता है, maths, LR, QA, LR मतलब लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटी एप्टीट्यूड और कंप्यूटर फंडामेंटल एंड इंग्लिश, ये बेसिक सिलेबस होता है और लगभग सभी जगह पे एक जैसा सिलेबस होता है। In term of IT placement is no problem, बहुत अच्छे प्लेसमेंट हो रहे हैं, अच्छे अच्छे जॉब्स लग रहे हैं। ऐसे में आप लोगों को अपनी प्रिपरेशंस के लिए फोकस करना चाहिए, बिना देर किए स्टार्ट कर देना चाहिए। मैं एक और बात बता दूं आपको कि impetus gurukul में लाइव क्लासेस और पेनड्राइव में ऐसे बच्चे भी ज्वाइन है जिनको नॉट ओनली 21, 22, 23 में भी एग्जाम देना है वो भी, क्योंकि एक सिंपल लॉजिक है, जितना अर्ली ज्वाइन करेंगे उतना प्रेशर रिलीफ होता है। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो आखिरी के चार महीने करते हैं, उनके ऊपर हाईएस्ट प्रेशर होता है और नहीं होने पे सिलेक्शन ड्रॉप लेना पड़ता है। कुछ वन ईयर प्रिपरेशन करते हैं, कुछ टू ईयर, कुछ थ्री ईयर। सिंपल लॉजिक है, जो जितना टाइम देगा सक्सेसफुल के चांस भी उतने ही ज्यादा होंगे। जैसे आपने देखा होगा अगर कोई बच्चा नाइन्थ टेंथ से आईआईटी की प्रिपरेशन करे या नीट की प्रिपरेशन करे तो सिलेक्शन के चांस उतने ही ज्यादा होते हैं। सेम थिंग, अगर आप, मैं बोलूंगा कि आप अगर फर्स्ट ईयर में भी हैं, सेकंड ईयर में भी हैं और थर्ड ईयर में भी हैं, किसी भी ईयर में आप देर ना करें, ज्वाइन कर लें और अपनी पढ़ाई चालू कर दें। सिलेबस इलेवन ट्वेल्थ का मैथ्स, नाइन्थ टेंथ का क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग, ये सब सिलेबस का पार्ट है। ये सिलेबस हर जगह यूजफुल होता है। समय रहते हुए प्रिपरेशन करिए, बिल्कुल मत बैठिए, अभी सिचुएशन कुछ नहीं पता है, क्योंकि देखिए स्कूल कॉलेजेस और कोचिंग कब ओपन होंगी ये बिल्कुल नहीं पता। जैसे अभी भी हम देखें तो मैं भले ही 21 का सेशन ले रहा हूं, पर आप सबको पता है कि अभी 20 का एग्जाम ही नहीं हुआ है।
और ट्वेंटी का भी बैच चल रहा है, तो सोचिए और कब होगा ये भी नहीं पता है। ऐसे में हम ये सोच के रुक जाएं कि चलो अभी तो टाइम है, तो ये मिस्टेक बिल्कुल मत करिए, क्योंकि मैं आपको बता दूं हर साल जनवरी बैच के रिवीजन कोर्स में बहुत सारे नए बच्चे ज्वाइन करते हैं, जैसे ट्वेंटी के लिए ट्वेंटी वाले ट्वेंटी वन में, पर जब वो ज्वाइन करते हैं और जब वो बोलते हैं ये बात कि सर काश पहले पता होता तो अच्छा होता, बहुत प्रेशर है, पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ाई करनी पड़ती है जब जाके चीजें कंप्लीट होती हैं, तो आप उस प्रेशर को ना लें। अभी समय है, अगर आप अभी ट्वेंटी वन में एग्जाम दे रहे हैं तो आज से ज्वाइन करने पर आप, मैं बोलूं सिक्स टू एट आवर अगर प्रिपरेशन के लिए देते हैं तो सफिशिएंट है। टू ईयर टाइम है तो फोर टू फाइव आवर और थ्री ईयर टाइम है तो two to three hour, but जितना जल्दी ज्वाइन करेंगे उतना अच्छा है। ज्वाइन करने के लिए इसका ऑफिशियल लिंक दिया हुआ है impetus gurukul डॉट कॉम, इसके डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप ऑफिस में विजिट करें या उसमें मोबाइल नंबर दिया है, कॉन्टेक्ट करें, मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, बट कंफ्यूज ना हो और फोकस होकर पढ़ाई चालू कर दें। Thank you and all the best.